Hello friends and welcome to my YouTube channel DHYEYA STUDENT. तो फ्रेंड्स आज हम समास पढ़ेंगे और ये टॉपिक जो है थोड़ा लॉन्ग वीडियो बनेगा, लेकिन इसको हम जितना हो सके, जैसे समास का अर्थ होता है शब्दों का संक्षेपीकरण, मतलब कि किसी बड़ी चीज़ को एक छोटे में कह देना, तो वैसे मैं इस वीडियो को भी एकदम छोटे में समझाऊँगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ऐसा समास का मतलब होता है शब्दों का संक्षेपीकरण, घटाना या मतलब कम करना होता है शब्दों का, तो वही होता है। और समास के भेद कितने होते हैं, तो मुख्य रूप से चार होते हैं, लेकिन इसके अगर उस तरह अगर कहीं एग्ज़ाम में आएगा कि समास के कितने भेद होते हैं तो आप छः बताएँगे, या मुख्य रूप से पूछे तो आपको चार बताना है। तो हम ठीक है इसको पढ़ेंगे। तो पहला द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास में क्या होता है कि दोनों पद प्रधान होते हैं और इस, इसका एग्जाम्पल देखेंगे, भाई बहन, भाई ये सबसे इजी होता है, भाई और बहन, गंगा और यमुना, धर्माधर्म, धर्म और अधर्म। ये धर्माधर्म जो है ये काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, धर्माधर्म। तो द्वंद्व समास है ये। और उसके बाद देखेंगे तत्पुरुष समास, ये थोड़ा लंबा होता है, तत्पुरुष समास थोड़ा बड़ा भी होता है, काफ़ी बड़ा होता है तत्पुरुष समास। इसमें पूर्व पद सहायक, उत्तर पद प्रधान होता है। और इसमें क्या होता है कि इसके जो कारक चिन्ह होते हैं तत्पुरुष समास से कर्तने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए, तो इसके सात सात होते हैं, सात कारक होते हैं। तो चिन्ह के आधार पर इनको हम पहचानेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम देखेंगे ये तत्पुरुष समास के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं कि गिरह कट, गिरह को काटने वाला, स्वर्गवास स्वर्ग में वास, तो ये स्वर्ग में वास, तो ये कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग, तो ऐसे करके हम इसमें देखेंगे इसमें। तो स्वर्ग में, स्वर्ग में वास, तो और इस पर मन चाहा, मन से चाहा। फिर उसके बाद रसोई घर, रसोई के लिए घर, और प्रेम सागर, प्रेम का सागर। तो आ, यही है स्वर्गवास स्वर्ग में वास, तो अधिकरण जैसे ये हो गया, अधिकरण तत्पुरुष समास हो गया। तो मन चाह, मन से चाहत करण, करण, ये करण तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो अब आएँगे हम तीसरा देखेंगे बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में क्या है कि ये जो होता है दोनों पद अप्रधान होते हैं, कोई तीसरा पद प्रधान होता है। ये चीज़ मतलब कि इसको याद करना पड़ता है। ये बहुत, ये भी कहीं ना कहीं पूछ लेता है कि इसमें कौन सा, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, किस समास में दोनों पद अप्रधान होते हैं, तो ऐसे पूछ लेता है। तो बहुव्रीहि में दोनों पद अप्रधान होता है, कोई तीसरा पद जो होता है वो प्रधान होता है। तो इसमें जैसे इसका एग्जाम्पल क्या होगा, चतुरानन, दशानन, चतुर्भुज। और उसके बाद हम यहाँ भी देखेंगे ये बहुव्रीहि समास का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे क्या होगा कि चतुरानन, पीताम्बर, पीता, पीला है अंबर जिसका अर्थात श्री कृष्ण, नीलकंठ, शिव। यहाँ पे कंफ्यूजन बहुत रहता है कि इसमें बहुव्रीहि समास में और कर्मधारय समास में। तो अधिकतर जहाँ भी पूछा जाए कि नीलकंठ में कौन सा समास है, अगर बहुव्रीहि रहे तो आप बहुव्रीहि भी ही लगाएंगे, कर्मधारय मत लगाइएगा, क्योंकि ज़्यादातर बहुव्रीहि की तरफ ही झुकाव रहता है। तो बहुव्रीहि समास ये ऐसा हो गया। लंबोदर, लंबा है उधर जिसका अर्थात गणेश, तो ये अव्ययीभाव समास हो गया। उसके बाद हम आगे आते हैं कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में एक पद विशेषण दूसरा विशेष होता है। कर्म मतलब कर्मधारय मतलब कि ये समझ लीजिए, इसको याद करने का तरीका ये सोचिए कि कर्म को धारण करने वाला, तो कर्मधारय होता, कर्मधारय होता है। तो ये जैसे कि किसी चीज़ की विशेषता जो जैसे कि नील कमल, तो कमल नीला, नीला है कमल, तो ये इसकी विशेषता है कमल की कि कमल नीला है। तो जो विशेषता धारण करे वो कर्मधारय समास होता है, जो धारण करे मतलब विशेषता। तो एक पद विशेषण दूसरा पद विशेष से होता है, ये ध्यान रखना है। और इसके एग्जाम्पल्स हैं पीताम्बर, नीलकमल, नीलकंठ, नीलगाय, परमानंद। तो इसमें हम बताए थे कि जैसे कि इसमें और बहुव्रीहि में थोड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो इसमें जहाँ पे भी अगर दोनों आ जाएँ तो वहाँ पे आपको बहुव्रीहि लगा देना है जहाँ से संबंधित हो। जैसे कि यहाँ पे नीलकंठ, नीलकंठ यहाँ पे भी है, तो विशेषता बता रहा है कंठ कैसा है, नीला है, तो कर्मधारय समास भी होता है। नीला है कंठ जिसका अर्थात भगवान शिव, तो बहुव्रीहि भी समास है। तो यहाँ पे जहाँ पे दोनों अगर आ गए तो आप बहुव्रीहि पे लगाएंगे। तो ये है नील गाय, परमानंद, बड़भागी, महात्मा, ये ये बहुत आते हैं, बड़भागी, महात्मा, अधपका, ये सब एग्जाम्पल्स मतलब जो है एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, ये सब कन्फ्यूज़न वाले हैं। पांचवा देखेंगे हम, छठवां देखेंगे द्विगु समास। द्विगु समास तो सबसे इजी होता है। इसमें जो है ये नंबरिंग होता है, पहला शब्द संख्यावाची होता है, दूसरा पद प्रधान होता है। तो इसमें क्या होता है कि इसका एग्जाम्पल पंचवटी, चौराहा, चौराहों वाला चौराहा, दोपहर, दोपहर वाला दोपहर, नौ ग्रह, नौ है ग्रह इसके, सप्तऋषि या सप्तर्षि, ऐसे एग्जाम्पल दे देगा। तो ये जो है ये भी बहुत इजी रहता है, ये दिगु इजी ही रहता है। दिगु और द्वंद्व में थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है। तो दिगु, दिगु मतलब जैसे दो आ रहा है, दो करके दुई, दुई, दुई करके आ रहा है, तो इस हिसाब से इसको याद कर लेंगे। याद करने की trick है कि दुई आ रहा है, उच्चारण इसका दुई हो रहा है, तो इसलिए इसमें जो संख्यावाची रहेगा वो हम दिगु में ले लेंगे। और द्वंद्व, द्वंद्व में भाई और बीच में योजक चिन्ह लगा रहेगा, भाई और बहन, गंगा और यमुना, धर्म और अधर्म। तो बस समास इतना ही है। और समास का, तत्पुरुष समास का एक और वीडियो हम बनाएंगे, अलग से बनाएंगे, उसका, उसमें तत्पुरुष समास सिर्फ रहेगा, क्योंकि तत्पुरुष समास में एक नए समास करके है प्राद तत्पुरुष, अलोप तत्पुरुष। उसमें हम इसमें थोड़ा बता दे रहे हैं कि जो नई तत्पुरुष है उसमें नकारात्मक हो, जैसे प्रारंभ आ या अन उपसर्ग हो, अनदेखा, अनसुना, अनहित, अनबोला, अशुद्ध, ये सब तत्पुरुष में आएंगे। और एक उसी में एक तत्पुरुष है प्राद तत्पुरुष है, उसको हम अलग से वीडियो बनाएंगे, इसमें हम आपको नहीं समझा सकते क्योंकि इसमें आप से बहुत छोटा पेज में इतने में ही इसको एडजस्ट किया हुआ है, फिर भी उसको हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे तत्पुरुष समास का ही। लेकिन समास में सिर्फ इतना ही है, ये सब बहुत इतना ही आप पढ़ लेंगे तो एग्जाम में आपका क्लियर हो सकता है इससे, तो समास के क्वेश्चन उसमें नहीं फंसेंगे। बस ठीक है, बाकी समास के लिए पूरा अगर आप इतना ही पढ़ते हैं, एक दो बार देख लेते हैं वीडियो, इसमें आप पूरा अच्छे से पढ़ लेंगे। इसमें ये जो दोनों पद प्रधान होते हैं, एक पद प्रधान होता है, पहला पद प्रधान होता है, ये सब एग्जाम्पल में कभी कभी क्वेश्चन आ जाते हैं तो हम लोग इसमें कन्फ्यूज़न, ये हमेशा याद भी नहीं रहता है। अगर आप चाहे जितना भी पढ़ लेंगे तो ये हमेशा नहीं, आपको रिवीजन करना ही पड़ेगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही, ठीक है, बने रहिए। हम अगला वीडियो हो सकता है कि संधि पे लेके आएँ, ठीक है, और आप कमेंट करिएगा कि आपको इसमें कहाँ पे दिक्कत हो रही है, तो हम उसको बता भी देंगे, ठीक है। Thank you.